जय गौ माता दोस्तों, तो आज जो गाय के छाछ उसकी क्या वैल्यू है, मेडिसिनल प्रॉपर्टी उसमें क्या है, वो समझने की बहुत आवश्यकता है। जैसे कि मैं अभी आपको एक उदाहरण देता हूँ कि आप जैसे गाय की छाछ विविध उपयोग में ली जाती है, लेकिन कई उपयोग ऐसे हैं जो मेडिसिनल उपयोग है और हमें पता ही नहीं है, जो हमारे आयुर्वेद में है, लेकिन हमें जब किताबों खंगालने का समय तो मिलता नहीं है। तो आपको मैं एक प्रयोग बताता हूँ अभी, जो जैसे कि आपको हम लोगों को fungal infection होता है इंटरनल पार्टों में, प्राइवेट पार्टों के आसपास। ये फोटो साइड में दी गई है जो आप देख सकते हैं, ऐसे fungal infection होते हैं, उसमें छाछ और एक जो कुवाड़िया करके एक औषधि है उसको अपन कैसे यूज में ले सकते हैं वो आप देख सकते हैं। जैसे प्राइवेट पार्ट में फंगस हो जाना, दांत खाद हो जाना, खुजली हो जाना, और बहुत सारी दवाई लेने के बाद भी वो ठीक नहीं होता है, बहुत मुश्किल होता है। तो ऐसे समय में यदि आप ये जो कुवाड़िया के बीज के पाउडर के साथ आप देसी गाय की एक दिन पुरानी छाछ उसको मिला के और अच्छी सी पेस्ट बना ले, और जो जख्म है, जो घाव है उसको अच्छे से साफ कर ले, उसको मतलब वो कर ले, एकदम क्लीन करके इसके ऊपर लगा दे, तो ये मुझे लगता है 4 दिन में चला जाएगा। और ऐसे हज़ारों केस में हमने ये ट्राई किया है और सक्सेस रहे हैं। और ऐसे 2-4 केस के रिव्यू भी मैं आपको यहाँ बताने का प्रयास कर रहा हूँ। जो हमारे गोपालक भाई है उसको जो जो ये परिस्थिति हुई है और उसको कैसे परिणाम मिला है, 2-2 2.5-2.5 साल की बीमारी के बाद आज जो बिल्कुल क्योर हो गए हैं। तो ऐसे में आप ये देख सकते हैं और इसका उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों यही है पंचगव्य का सही उपयोग, और इसको सही मायने से यूज किया जाए तो गाय की वैल्यू बढ़ेगी, गाय को सम्मान मिलेगा और गाय के बारे में सही लोगों को जागरूकता मिलेगी और उसी से ही गाय बचेगी। क्योंकि गाय बचेगी जब आपको उसकी मूल्यवर्धित जानकारी को जान पाओगे, जब गाय बचेगी। बाकी गौ माता गौ माता करने से गाय बचने का संभव नहीं है और गाय कभी सेवा का साधन रही नहीं है और ना तो सेवा का साधन रहेगी। गाय उपयोग की अनन्य सरिता है और इन उपयोग को जब हम जानेंगे ना, तभी उसका गाय का बचाव और संवर्धन होगा। जय भारत माता, जय गौ माता।
जय गौ माता। मेरा नाम नीलेश पटेल है और मैं यहाँ गोंडल से हूँ। तो मेरी वाइफ को fungal infection हुआ था और मैंने बहुत दवा ली, यहाँ वहाँ सब लोग कहते थे वहाँ जाओ उधर जाओ, लेकिन कोई फर्क ही नहीं पड़ता था। दवा चालू होती तब मिट जाता, फिर से होता था वो। लेकिन मैं यहाँ रमेश भाई के वहाँ आया तो उसने बताया देसी गाय का छाछ और एक कुवाड़िया का बीज, वो दो दिन लगाया तो बहुत फर्क पड़ा। तो मैंने वो कहा कि तुम लगाओ मेरी वाइफ को, तो लगाया तो उसको सब जगह मिट गई। अभी कुछ भी दाग भी नहीं बचा है। 3 साल से था वो fungal infection. तो आजू बाजू में था, उसको भी बोला मैंने कि ये लगाओ, मैं उसके लिए यहाँ से लेके जाता हूँ कुवाड़िया के बीच, तो वो सब जगह फैल जाता। अभी मैंने 2 दिन पहले ही यहाँ से लेके गया था, हमारे यहाँ ऑर्गेनिक का है ना वो मेडिकल, वहाँ से। तो ये बहुत रिजल्ट अच्छा मिला है, तो वो सबको यूज करना चाहिए और इसे सब जगह फैलाना चाहिए। जय गौ माता।
मेरा नाम सुनील पिपड़िया है। मैं इधर गोंडल का रहने वाला हूँ। मैंने बीकॉम तक पढ़ाई की है। मेरे शरीर में, मेरे हाथ में, मेरे प्राइवेट पार्ट में fungal infection हुआ था। मैंने बहुत सारी एलोपैथिक दवा ली, लेकिन मेरे को मटा नहीं। वो दवा का इन्फेक्शन होता है तब तक खुजली नहीं होती, बाद में शुरू हो जाता है। फिर मैंने गिर गौ जतन संस्था का मुलाकात की। वहाँ के रमेश भाई जी ने मेरे हाथ में वो पाउडर और gir gay की छाछ लगा गई। 3 दिन में ही मेरे शरीर में से सारे के सारे fungal infection निकल गए और आज तक मेरे को अभी तक खुजली नहीं आई वापस। यही इसका बहुत बड़ा उपयोग है, फायदा है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं सौ शारदा संजय कानेकर, महाराष्ट्र राज्य में कोल्हापुर जिले में रहती हूँ। मैं गौ पालन करती हूँ। 1.5 साल पहले मुझे एक चर्म की बीमारी हुई थी। उसमें मैं बहुत एलोपैथिक गोली लिया, फिर भी उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। पूरा एक 3-4 मंथ मैं वैसे ही कुछ प्रॉब्लम में थी और बहुत ही खुजली वगैरह सब कुछ हो रहा था। बाद में एक बार हमारे घर मेरे हस्बैंड के दोस्त रमेश भाई रूपालिया गोपालक वो आए थे। उन्होंने मुझे एक दवाई दी, चर्म मर्दक बीज। उसका मैंने पाउडर बनाया और छाछ में डालकर पूरे 2 दिन <clears throat> वो चर्म का पाउडर पूरे शरीर को लगाया और उसके बाद वो मेरी जो बीमारी थी वो पूरी बीमारी गई। उन्होंने मुझे बताया था कि वो 3 दिन में जाएगी। छाछ और चक्रमर्दक पाउडर बनाकर वो मैंने पूरे शरीर को लगाया और <clears throat> मेरा 3 दिन में वो सब कुछ जो चर्म का जो बीमारी आई थी वो पूरी गई। मैंने उसके लिए बहुत सारा पैसा खर्च किया, फिर भी मुझे ये गाय का छाछ और वो चक्रमर्दित पाउडर से ही वो मेरा पूरे शरीर अच्छा हुआ और आज मुझे कोई नामो निशाना वो चर्म का कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है।